हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer.
चलिए ये सेशन में एक और लॉजिक समझते हैं, कॉन्केट स्ट्रिंग। तो without using S T R C A T function, ये function का यूज नहीं करना है। जैसे हमने सिंगल डायमेंशनल एरे को दो एरे को तीसरे एरे के अंदर कॉन्केट किया था, सेम वे मानो कि हमारे पास एस वन स्ट्रिंग है M A H, S two string है ई एस एच, तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन concatenation एस थ्री में करना है। तो क्या लॉजिक लगेगा? तो फर्स्ट स्ट्रिंग को ट्रावर्स करेंगे और उसका जो भी इंडेक्स है वही इंडेक्स में यहाँ पे कॉपी करेंगे M A H zero zero में, वन वन में, टू टू में। उसके बाद एस टू को ट्रावर्स करेंगे, लेकिन एस टू का जो जीरो है वो यहाँ पे जीरो में नहीं जाएगा, यहाँ पे ये जो जीरो वन एंड टू, उसके बाद ये जो थ्री नंबर का जो इंडेक्स है वहां पे कॉपी होगा। ठीक है, तो चलो ये लॉजिक आपको पता है, डायरेक्टली हम यहाँ पे प्रोग्राम बनाते हैं फिर प्रैक्टिकल करेंगे। तो क्या करते हैं, character S one of hundred, S two of hundred, combination करना है तो एस थ्री के अंदर हम क्या ले लेंगे, S three of two hundred. Simple, दोनों के लिए इंडेक्स अलग अलग मेंटेन करना है तो ये दोनों के लिए आई एंड एस थ्री के लिए जे। तो यहाँ पे integer i is equal to zero, उस टाइम पे स्टार्टिंग में j is equal to भी जीरो ही करना है। तो printf flush all get s of S one, same way printf flush all get s of S two. तो दोनों स्ट्रिंग स्कैन हो गई। अब क्या करेंगे, फर्स्ट स्ट्रिंग को ट्रावर्स करेंगे तो i is equal to zero तो स्टार्टिंग में है, while S one of i not equals to null, तो क्या करेंगे, एस वन का कॉपी सीधा एस थ्री में करते जाएंगे, तो एस थ्री ऑफ जे, तो जे भी स्टार्टिंग में क्या है, जीरो ऑलरेडी हमने डिक्लेयर किया हुआ है, तो S three of j is equal to S one of I, S one में भी नेक्स्ट एलिमेंट में जाना है और एस थ्री में भी नेक्स्ट एलिमेंट में जाना है, मतलब जे प्लस प्लस। तो देखो सबसे पहले क्या था, एम ए एच, तो एम जो है वो जीरो के अंदर कॉपी हो गया, फिर ए जो है वन के अंदर, फिर एच जो है वो टू के अंदर, फिर उसके बाद क्या हुआ, आई प्लस प्लस मतलब three and J plus plus भी थ्री, तो S one of three not equals to null, condition false बाहर आ गया। तो बाहर आने के बाद आई की वैल्यू थ्री है, जे की वैल्यू भी थ्री है, तो हमारी ये जो जे की वैल्यू जो थ्री है वहीं से कॉपी करना चालू करना है सेकंड स्ट्रिंग को। ठीक है, चलो, लेकिन सेकंड स्ट्रिंग को ट्रावर्स करने कहां से स्टार्ट करना है, जीरो से, तो यहाँ पे फिर से मुझे i is equal to zero कर देना है, जे को एज इट इज रखना है, जे को चेंज नहीं करना है। तो i is equal to zero, फिर से while S two of j, sorry S two of I, ठीक है, S two of I not equals to null.
S2 जब तक नल नहीं है तब तक, तो वो कैरेक्टर हमें S3 में कॉपी करना है, तो S3 ऑफ j, तो j की वैल्यू अभी क्या है 3, तो 3 में कॉपी होगा क्या, तो क्या S2 का 0, S2 ऑफ आई। उसके बाद आई को नेक्स्ट में ले जाना है और जे को भी नेक्स्ट में ले जाना है। तो क्या हुआ, 3 के अंदर ई कॉपी हो गया, फिर i plus plus j plus plus, 4 के अंदर s कॉपी हुआ, फिर 5 के अंदर h कॉपी हुआ, फिर i प्लस प्लस यानी 6 हुआ, j प्लस प्लस भी 6 हुआ, उसके बाद लूप खत्म हो गया। ठीक है, तो j की वैल्यू क्या है लूप खत्म होने के बाद यहाँ पे 6 है, तो ये नंबर पे हमें नल को मैन्युअली एडजस्ट करना है। तो जैसे ही ये सेकंड लूप खत्म हो गई, उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे S3 of j is equal to null character, उसके बाद printf, printf and printf, S1 को प्रिंट कर दो, S2 को प्रिंट कर दो एंड S3 को प्रिंट कर दो। सिंपल। तो चलिए फ्रेंड्स, ये कॉन्केट स्ट्रिंग का भी हम प्रैक्टिकल कर लेते हैं। Start file dos shell mount d d drive exit new concatStrings has include stdio.h main function curly bracket start stop clear screen get ch save d drive courses c plus plus को हटा देंगे एंड str 20। चलो कैरेक्टर s1 ऑफ 100, s2 ऑफ 100, तो s3 के अंदर कॉन्केट करना है तो s3 ऑफ 200। अब जैसे सिंगल डायमेंशनल एरे के अंदर लॉजिक लगाया था वैसे first string as it is copy होगी, सेकंड स्ट्रिंग 0 से स्टार्ट होगी, लेकिन थर्ड स्ट्रिंग के अंदर 0 से स्टार्ट नहीं होगा, मतलब इंडेक्स को अलग-अलग तरीके से मेंटेन करना पड़ेगा। तो आई एंड जे, चलो i is equal to 0, starting में j is equal to भी 0 होगा। अब क्या करते हैं, फर्स्ट स्ट्रिंग को स्कैन कर लेते हैं, enter first string flush all get s of s1 printf enter second string flush all get s of s2। अब क्या करेंगे, फर्स्ट स्ट्रिंग को ट्रावर्स करेंगे तो आई की वैल्यू 0 है, जे की वैल्यू भी स्टार्टिंग में 0 है, तो while s1 of i not equals to null, तो s3 के अंदर s3 of j is equal to s1 of i। उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर में जाना है i प्लस प्लस, और थर्ड स्ट्रिंग में भी नेक्स्ट कैरेक्टर में जाना है तो j प्लस प्लस। तो ये लूप खत्म होने के बाद क्या हुआ, first string as it is copy हो गई थर्ड स्ट्रिंग के अंदर। अब क्या करना है, सेकंड स्ट्रिंग को ट्रावर्स करना है, तो सेकंड स्ट्रिंग को ट्रावर्स 0 से करना है, तो i is equal to 0। लेकिन थर्ड स्ट्रिंग में j का जो लास्ट नंबर है वहीं से स्टार्ट करना है, तो यहाँ पे हम ऐसा नहीं करेंगे j is equal to 0, ये नहीं करेंगे। While S two of I not equals to null, तो यहाँ पे क्या करेंगे, S three of J is equal to S two of I. फिर नेक्स्ट कैरेक्टर में जाएंगे तो आई प्लस प्लस, और एस थ्री में भी नेक्स्ट कैरेक्टर में जाएंगे तो जे प्लस प्लस। तो एस टू स्ट्रिंग भी एस थ्री के साथ कॉन्केट हो चुकी है। अब यहाँ पे क्या है, एस वन और एस टू दोनों को स्कैन किया है तो नल की पोजीशन ऑटो एडजस्ट हो गई, लेकिन एस थ्री में प्रोसेस किया है तो लास्ट में क्या करेंगे हम, S three of J is equal to null. उसके बाद तीनों स्ट्रिंग को हम प्रिंट करा देते हैं। S one printf S two is equal to percentage S comma S two printf S three is equal to percentage S comma S three. Save, control F nine, suppose Mahesh and Gurjar, तो एस वन महेश है, एस टू गुर्जर है और एस थ्री में दोनों का concatenation हो चुका है। सिंपल। तो फ्रेंड्स ये प्रोग्राम का प्रैक्टिकल कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।